गाजीपुर सिटी स्टेशन पर पहुंचने वाले सभी यात्रियों का हार्दिक स्वागत है। यात्रियों सर्वोदित प्लेटफार्म पर ट्रेन रुकते ही अपने दरवाजे खिड़कियां बंद कर।
ये श्रमिक एक्सप्रेस नहीं, मेरे लिए जीवनदायिनी एक्सप्रेस है, जिसने मुझे परदेश से अपने देश मेरे गांव पहुंचाया। भारत मेरा देश है, लेकिन वो शहर मेरे लिए परदेश से कम नहीं था। जनपदों की सीमाएं, राज्यों की सीमाएं मुझे बॉर्डर जैसी लगती थी। ऐसा प्रतीत होता था कि मैं कब अपने घर पहुंचूंगा। कभी गिरा, कभी पड़ा, कभी धोखा खाया, लेकिन क्या बताऊं साहब, मेरी जन्मभूमि की अनोखी है माया। ये बात एक प्रवासी मजदूर के दिल से निकलती हुई वो आवाज़ है जो सरकार तक शायद पहुंच जाए।
नमस्कार, मैं हूं अभिनेंद्र और आपने देखना शुरू कर दिया है A B T news और कैमरे के पीछे है सऊद अंसारी। इस वक्त मैं मौजूद हूं एक ऐसी जगह पे जहां आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये पूरी लंबी लाइन लगी हुई है और ये लाइन जांच के लिए लगी हुई है। ये अपने कोरोना संक्रमण की जांच कराने के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। प्रवासी मजदूर हैं, प्रवासी कर्मचारी हैं जो अलग अलग कंपनियों में काम करते हैं या अपने ज़िले से बाहर किसी बड़े शहर में रहते हैं और अब अपने शहर अपने गांव जाने के लिए वो यहाँ पर आए हुए हैं और कोरोना संक्रमण की जांच करवा रहे हैं। इस लंबी लाइन में आप देख सकते हैं कैसे लोग एक दूसरे के से चिपके हुए हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कितनी जल्दी उनकी जांच हो जाए और वो अपने घरों को जा सकें। लेकिन इस महामारी ने धर्म का भी रूप ले लिया है। कुछ खबरें हम देखते हैं, कुछ बातें हम सुनते हैं जिसमें धर्म की बातें की जाती हैं। तो मैं एक बात साफ करना चाहूँगा कि कोरोना संक्रमण से जब मौतें होंगी तो उन मौतों में ये नहीं देखा जाएगा कि कौन हिंदू है कौन मुसलमान है। केवल खबरों में आएगा तो आएगा आंकड़ा कि इतने लोगों की मौत हो गई। इसलिए इस महामारी को किसी भी धर्म से ना जोड़ें, ये एक गंभीर मुद्दा है। फिलहाल बात करते हैं संक्रमण की। ये वो लोग हैं जो अपने गांव से बाहर रहते हैं और अब अपने गांव वापस आ रहे हैं। तो ऐसे में ये पहुंचे हैं अस्पताल ताकि इनकी जांच हो सके कि वो कोरोना संक्रमण के लक्षण इनमें हैं या नहीं हैं। तो हम इनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
सर विनोद कुमार,
विनोद जी, कहाँ से आ रहे हैं आप?
हम राजस्थान भीलवाड़ा से आ रहे हैं सर।
राजस्थान से आ रहे हैं आप?
राजस्थान भीलवाड़ा।
भीलवाड़ा से आ रहे हैं।
जी।
क्या करते थे आप वहाँ पर?
वहाँ लोहा प्लांट में काम करते थे।
तो अभी काम धंधा बंद हो गया,
एक काम धंधा बंद हो गया सर, दो महीने से बंद है।
तो कैसे खाना पीना चल रहा था आपका?
वो आठ घंटे का सेठ पैसा दे रहा था।
आध घंटे का सेट पैसा दे रहा था।
जी।
तो अभी आप लोग के आने का कारण क्या है, क्यों गांव वापस आए?
सर हम लोग को वहाँ मन नहीं लग रहा था, अपने खाने पीने की कुछ दिक्कत नहीं थी, लेकिन वहाँ नहीं, अपने बाल बच्चे पर घर परिवार में हम लोग आना चाहते थे।
खाने पीने की परेशानी नहीं थी, लेकिन मन नहीं लग रहा था, अपने बाल बच्चों के पास आना चाहते थे आप।
जी।
तो आपके बाल बच्चे कहाँ रहते हैं?
ये घर दिलदार नगर है सर।
दिलदार नगर आपका घर है।
जी।
तो आप कैसे यहाँ तक आए हैं?
हम बस से आए हैं सर,
बस से आए हैं आप। तो प्राइवेट बस थी कि सरकारी बस थी?
Private bus.
तो कोई सरकारी सेवा आप लोगों को मिली कि नहीं इसमें?
सर यहाँ गोरखपुर से सरकारी बस से आए हैं बस।
गोरखपुर से सरकारी बस से आए हैं, गोरखपुर तक प्राइवेट बस से आए हैं।
जी। जी।
आप कहाँ रहते थे?
मैसूर।
मैसूर में रहते थे। क्या करते थे?
और बॉयलर का काम, बॉयलर का काम, पावर प्लांट काम बंद है।
हैं? अच्छा, तो काम बंद हो गया कि खुला हुआ है? बंद हो गया। तो क्यों आने का कारण क्या था आपका? क्या तकलीफ हो रही थी वहां पर?
बहुत तकलीफ है, तकलीफ ये नहीं पूछिए क्या तकलीफ, बहुत तकलीफ है।
बहुत तकलीफ हो रही थी,
हाँ, लॉकडाउन में ना कुछ ही पूछने गया कि आदमी क्या कर रहा है, खा रहा है, पी रहा है, नहीं है, जिंदा है या मर गया हो। न कंपनी पूछने गया न ठेकेदार पूछने गया।
कोई नहीं पूछ रहा था। अच्छा, इसलिए आप लोग वापस आए हैं। तो आए कैसे आप गाजीपुर?
ट्रेन से
ट्रेन से आए हैं। कौन से ट्रेन से?
मैसूर तो गोरखपुर,
अच्छा, तो गोरखपुर आए हैं, फिर गोरखपुर से यहाँ कैसे आए?
गोरखपुर से रोडवेज लाया इधर सरकारी नहीं, उधर की सरकार दी है।
रोडवेज, सरकारी रोडवेज से आए हैं। तो पैसा लगा है आपका? उधर की सरकार, ट्रेन का भी पैसा वही दी है।
हाँ
तो कर्नाटक से आप आए हैं तो ट्रेन का पैसा सरकार दी है।
हाँ।
देखिए, एक नई बात ये सामने आ रही है कि ये कर्नाटक से आए हैं और ट्रेन का भाड़ा जो है सरकार ने दिया है। अभी पिछले दिनों हमने देखा था कुछ लोग सूरत से आए थे, तो सूरत में उनसे ट्रेन का भाड़ा लिया गया था। ये भी आश्चर्यचकित बात है। आपसे लिया गया है? कहाँ से आए हैं आप?
अल्ट्राटेक में थे सर, अल्ट्राटेक में कच्छ में थे सर, गुजरात में।
कहाँ से? कच्छ में थे। तो कब आए हैं आप गाजीपुर?
आज आया सर।
अभी कैसे आए हैं?
अभी वो गांधीधाम से ट्रेन खुली सत्रह तारीख, अठारह अठारह तारीख को सुबह में, आज रात में छोड़ी दो बजे गोरखपुर।
हाँ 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 कहाँ पर? गोरखपुर छोड़ी।
गोरखपुर से फिर बस लगी थी रोडवेज।
तो रोडवेज मिली थी, तो आपसे पैसा लिया गया?
पैसा वहीं पर कंपनी वाला ले लिया तेरह सौ रुपया ले लिए।
तेरह सौ रुपया कंपनी वाला ले लिया। देखिए, ये कच्छ से आ रहे हैं और कंपनी वाले ने तेरह सौ रुपया इनसे ले लिया है ट्रेन का भाड़ा। और ये गोरखपुर तक आए, गोरखपुर के बाद इनको रोडवेज लेकर आई। तो रोडवेज ने भाड़ा लिया था आपका? नहीं, रोडवेज ने नहीं लिया था। आप कहाँ से आते हैं?
वही सर, कछुआ में
कच्छ से ही आए हैं। तो आपसे भी ट्रेन का भाड़ा लिया गया है तेरह सौ रुपया।
तेरह सौ रुपये
कौन लिया?
कंपनी में जो सुपरवाइजर बैठा है वही लोग लिया ना।
कंपनी वालों ने लिया पैसा।
आश्चर्यचकित बात है कि जो जो लोग गुजरात से आ रहे हैं उनसे ट्रेन का भाड़ा लिया जा रहा है और ये कर्नाटक से आए और कर्नाटक से ट्रेन का भाड़ा सरकार ने दिया, इनसे पैसा नहीं लिया गया, लेकिन गुजरात वालों से पैसा लिया गया है।
भैया हम भी गुजरात से आए हैं।
गुजरात से आए हैं आप?
हम गुजरात से जो है गांधी धाम से आए हैं। वहाँ पर तेरह सौ रुपया लिया गया।
कौन लिया?
वहाँ पे नगर महापालिका वाले ये पर्ची बना के दिए हैं और वहीं पे वो लेने के बाद जो है बस से वो लोग गांधी धाम लेके आए।
अच्छा, मैं कहूँगा थोड़ा कैमरे में पर्ची को दिखाया जाए।
ये जो है देखिए, ये मांडवी तालुका है, वहाँ पे वो कच्छ भुज जिला में मांडवी है।
जी जी
मांडवी में जो है वहाँ पे जो चेकिंग हुआ, चेकिंग करने के बाद जो है वो तेरह सौ रुपया वो लोग लिए और ये आधा लीटर खाली पानी दिए।
जी जी जी
इसके बाद जो है गांधी धाम हम लोग आए जब स्टेशन पे, तो वहाँ पे चार पांच पूड़ी और एक एक लीटर पानी मिला।
जी अच्छा।
इसके बाद रास्ते में जो है आगरा में एक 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 बिस्कुट और एक एक लीटर पानी मिला।
हाँ। अच्छा।
इसके बाद गोरखपुर में उतरने के बाद जो है एक लीटर पानी और चार पांच पूड़िया मिला है। जो जो खाने के लिए भी टाइम नहीं मिला क्योंकि वहीं पे बस लगा था।
जी
बस को ढूंढते ढूंढते हम लोग चार बजे गाड़ी आई, दो बजे गाड़ी आई थी और शाम सुबह जो है छः बजे तक हम लोग बस ही ढूंढते रह गए।
जी जी
इसके बाद जो बस वाले लाके जो है यहाँ गाजीपुर जो है ये भुतैया ताड़ चौराहे पर छोड़ के भाग गया। इसके बाद वहाँ से जो है मैं जो है पुलिस वाले थे, दरोगा जी से मैंने बोला तो वो हम लोग को आठ आदमी को ला के यहाँ पे छुड़वाए।
अच्छा, फिर वहाँ से आप लोग पैदल आ रहे हैं? हाँ हाँ। अच्छा,
इसके बाद अभी हम लोग के पास जाने के लिए यहाँ से पैसा भी नहीं है कि हम लोग किस हाल से जाएँ, कैसे जाएँ, यही हम लोग सोच रहे हैं।
कहाँ रहते हैं आप?
हम तो भैया यही महाराजगंज से तीन किलोमीटर उत्तर औरंगाबाद गांव है, यहाँ पर रहते हैं।
हाँ हाँ
बाकी लोग जो है भावरकोल से हैं, वो करैल क्षेत्र से, वो लोग तो भी वही परेशानी है, लाइन में लगे हुए हैं उधर।
हाँ हाँ। अच्छा। जी जी।
और हम लोग आए हैं, कुछ खाए पिए तो कल से ही नहीं है, कुछ नहीं खाए पिए, क्योंकि खाने के लिए कुछ मिला नहीं, एक पैकेट बिस्कुट और पानी।
अच्छा, कल से कुछ खाए पिए नहीं? कच्छ में करते क्या थे आप?
हम जो है वहाँ पे गए थे, पेंटिंग का काम था, आशापुरा शक्तिपीठ जो है मंदिर था।
अच्छा। हाँ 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 हाँ
लेकिन मैं तो धन्यवाद करना चाहता हूँ उन लोगों का कि हम लोग को पच्चीस आदमी के ग्रुप में थे, लेकिन सबको दो महीने तक खिलाए वो लोग।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा
इसके बाद ऑनलाइन भी करवाए, कराने के बाद जो है अब ये नहीं मालूम था कि पैसा लगेगा।
अच्छा।
वहाँ वहाँ पे जाने के बाद क्या बोलते हैं कि जब तेरह सौ रुपये नहीं दोगे तो तुम लोग नहीं जाओगे।
तो आपके पास पैसे थे या नहीं थे?
जी पैसे मंदिर वाले ने हमको हम लोग को सबको जो है पंद्रह पंद्रह सौ रुपया मंदिर वाले ने अपने तरफ से दिए थे।
पैसे थे या नहीं थे? तो तेरह सौ रुपये तो ये ट्रेन वालों ने ही ले लिया।
जी ले लिए, तेरह सौ रुपया वो लोग ले लिए।
अच्छा। हाँ।
अभी वही सौ दो सौ रुपया है, तो वही हम लोग सोच रहे हैं कि कहाँ जाएं क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि राशन पत्ता भी सब कुछ खरीदना है, हम लोग परदेश में रहने वाले हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जी एक्चुअली मैं मुंबई में रह जी परिवार गांव में है जी, लेकिन कुछ जाने के लिए नहीं, खाने के लिए नहीं।
परिवार कहाँ रहता है आपका? परिवार गांव में ही रहता है। ठीक है ठीक है। ये लोग हैं, इनकी तकलीफें तो आपने सुनी ली कि इन्होंने क्या बोला है। कुछ लोग और हैं और इनसे भी हम बात करते। कहाँ से आए हैं आप?
दिल्ली से
दिल्ली से आ रहे हैं। तो आप कैसे आए हैं यहाँ पर?
ट्रेन से।
ट्रेन से। कौन सी ट्रेन आई थी?
पता नहीं उसमें बैठा गए चले हैं।
मतलब कहाँ उतरे थे आप?
हम भाई
ये हमारा लड़का है। हाँ,
अच्छा अच्छा, हाँ आप बताइए कहाँ उतरे थे ट्रेन से?
वो उतरे से ही गाजी गाजी
हैं? गाजीपुर उतरे। कब उतरे हैं?
कल उतरे थे।
कल उतरे थे।
हाँ, आज आए।
कल रात को उतरे थे?
हाँ, रात में उतरे थे, आज आए। बस से कुछ ट्रेन से।
तो, तो कल रात को उतरे थे, आज आए हैं यहाँ पे जांच करवाने के लिए।
हाँ, जांच कराने
अच्छा, कहाँ रहते हैं आप?
रहते थे वो वहाँ पर गुड़गांव।
गुड़गांव रहते थे।
हाँ, गांव है सकरा।
और आपका गांव कहाँ है? सकरा गांव के रहने वाले हैं। तो क्या करते थे आप गुड़गांव में?
हेल्परी करते थे।
अच्छा, तो वहाँ काम धंधा बंद हो गया।
हाँ, कंपनी में। बंद हो गया।
तो वहाँ ट्रेन से जो आए हैं तो आपका भाड़ा भी लगा है?
हाँ, भाड़ा तो लगबे करेगा।
तो ट्रेन से कहाँ, दिल्ली से ट्रेन से बैठे कि गुड़गांव से ट्रेन से बैठे हैं?
गुड़गांव से,
गुड़गांव से बैठे हैं। किस स्टेशन से ट्रेन से बैठे हैं?
ये गुड़गांव स्टेशन से।
अच्छा, जैसे ट्रेन दिल्ली से भी चल रही है, आनंद विहार से चल रही है, नई दिल्ली से चल रही नहीं, तो गुड़गांव से बैठे हैं आप।
नहीं,
अच्छा, तो भाड़ा लगा है ट्रेन का?
हाँ, थोड़ा
कितना लगा है?
पाँच सौ लगा।
पाँच सौ रुपया लगा है। कौन लिया है?
जी,
नहीं लिया कौन, किसको आप भाड़ा दिए?
वहीं पर वहीं पर लगा।
तो वहीं पर टिकट खरीदना पड़ा आपको?
नहीं नहीं जी, वही मिल रहा था बगल से।
हाँ, अच्छा, बगल से मिल रहा था, काउंटर से नहीं मिल रहा था।
नहीं।
तो पाँच सौ रुपया दे के टिकट मिल रहा था, वो लेके आए हैं गुड़गांव से। आप गुड़गांव से आए हैं और गुड़गांव में भी इनको भाड़ा देना पड़ा है। गुड़गांव स्टेशन से आए हैं, दिल्ली से नहीं आए। सवाल ये है कि दिल्ली अलग है, गुड़गांव अलग है। गुड़गांव से आए हैं जहां इनको ट्रेन का भाड़ा देना पड़ा, वो भी काउंटर पे नहीं देना पड़ा, पीछे देना पड़ा, पाँच सौ रुपये देने पड़े हैं। और भी लोग यहाँ पे हैं। आ, आप कहाँ से आए हैं?
बॉम्बे से।
बॉम्बे से आए हैं। आप कैसे आए हैं?
हम लोग बस से आए, फिर झांसी में ट्रेन से आए, यहाँ गोरखपुर उतरे।
अच्छा, तो बस से कहाँ पर आए?
झांसी आए।
झांसी बस से आए और फिर झांसी से ट्रेन से आए हैं।
हाँ, ट्रेन से आए।
तो बस प्राइवेट थी जो आए थे झांसी तक की, तो पैसा लगा था बस में?
सरकारी सर, सरकारी। नहीं नहीं, पैसा
और झांसी से जो ट्रेन से कहाँ पर आए आप?
गोरखपुर।
गोरखपुर आए, तो पैसा लगा आपका?
नहीं,
वहाँ भी पैसा नहीं लगा। तो गोरखपुर से यहाँ तक कैसे आए?
यहाँ से आए हम लोग, आए गोरखपुर स्टेशन पर आए और जो बस वाला बोला कि
कौन से बस, गाजीपुर कैसे आए?
वही।
रोडवेज से आए हैं?
हाँ, रोडवेज। हाँ, रोडवेज हाँ, सरकारी बस।
हाँ, वो सरकारी बस से आए हैं। हाँ ठीक ठीक। तो भाड़ा लगा उसमें?
नहीं नहीं, भाड़ा नहीं।
नहीं लगा। तो आने का आप आने का गाजीपुर कारण क्या था आपका?
यही कारण था कि पैसा सेठ नहीं दे रहा।
पैसा सेठ नहीं दे रहा था।
नहीं, दो दिन तीन दिन खाना खिलाए, इसके बाद खाना बंद कर।
अच्छा, बस शुरू के दो तीन दिन खाना खिलाया आपको।
हाँ, बस खाना
मुझे लग रहा है करीब चालीस पैंतालीस दिन से आपको खाना नहीं दिया होगा।
नहीं नहीं मिला तो फिर हम लोग गाड़ी पकड़ के छठवां दिन हुआ आ गए।
हाँ, अच्छा, तो अभी आप यहाँ जांच करवाने आए हैं, मेडिकल जांच करवाने आए हैं।
हाँ, मेडिकल जाना
क्या करते थे आप वहाँ पर?
हलवाई का काम।
हलवाई का काम करते थे। आप
हम तो नर्सरी में रहते थे, डोम्बे वाले।
कहाँ पर?
बॉम्बे में, महाराष्ट्र बॉम्बे में रहते थे।
महाराष्ट्र।
तो आप कैसे आए?
हम भी वो इसी तरह है, हम लोग साथ में हैं।
वैसे ही झांसी आप आए बस से, झांसी से ट्रेन से गोरखपुर, और फिर गोरखपुर से यहाँ सरकारी बस से।
सरकारी बस।
तो कहीं पैसा लगा आपका?
कतई नहीं पैसा नहीं लगा।
पैसा कहीं नहीं लगा आपका। चलिए बहुत अच्छी बात है। ये लोग जो लोग बस से आए और झांसी तक आए हैं ये लोग, और इन लोग को झांसी तक भी कोई पैसा नहीं देना पड़ा। झांसी से वाया ट्रेन गोरखपुर, गोरखपुर से वाया रोडवेज गाजीपुर, और जहां इनका पैसा नहीं लगा। हाँ, इनके साथ तकलीफ ये ज़रूर है कि इनके जो मालिक थे जहां ये काम करते थे, शुरू के लॉकडाउन जब शुरू हुआ तो उसके एक दो दिन तक इनको इनका खर्चा उन्होंने चलाया, खाना पीना दिया इनको, लेकिन उसके बाद से इनकी कोई देख रेख नहीं की गई, ना इनको पैसा दिया गया। मजबूरन इनको अपने गांव की ओर रुख करना पड़ा। वैसे गांव कहाँ है आपका?
बिरनो थाना।
बिरनो थाना। आपका है?
लहुआर लहुआर लहुआर।
लहुआर। तो बिरनो और लहुआर के लोग रहने वाले हैं, जनपद गाजीपुर के रहने वाले हैं। लोग अपने घरों की ओर चले बड़े शहरों से, तो उनके साथ उनका परिवार भी था। कुछ ऐसे भी लोग थे उनके साथ छोटे छोटे और मासूम बच्चे भी थे। मेरे पीछे भी देखिए ये बच्चे अपने साथ। आप लोग कहाँ से आ रहे हैं? कलकत्ता से आ रहे हैं आप लोग। तो कैसे आए हैं कलकत्ता से? अच्छा, आप ही लोग के साथ हैं। देखिए इनसे बात हुई थी हमारी, ये लोग कलकत्ता से आ रहे हैं, बच्चे भी आप ही के साथ हैं। तो बस में ही बैठ के आए हैं आप लोग।
हाँ, प्राइवेट बस।
परेशानी हुई?
परेशानी कुछ नहीं हुआ, सीट तो बहुत दूरी बना कर मिला, लेकिन पैसा लगा था।
हाँ, अच्छा, पैसा लगा, तो बच्चों का भी लगा पैसा?
वो बच्ची का लगा, इसका नहीं लगा।
अच्छा, कितना पैसा लगा?
अढ़ाई हज़ार अढ़ाई हज़ार एक आदमी।
अढ़ाई हज़ार एक आदमी का, अढ़ाई अढ़ाई हज़ार लगा। कितने?
और कोई सुविधा नहीं रहा, मतलब यही रहा कि दूरी बनाकर,
हाँ, थोड़ा दूरी बना के बैठाए हुए थे, परेशानी नहीं हुआ, लेकिन पैसा लगा।
परेशानी नहीं हुआ, पैसा लगा।
अब ढाई ढाई हज़ार रुपये इस लॉकडाउन में प्राइवेट बस में बैठा कर इनको लाया गया। अच्छा, एक बात बताइए कि बस को अनुमति मिली थी बंगाल से यहाँ तक आने की?
हाँ हाँ हाँ, परमिशन।
अनुमति लिया हुआ था उन्होंने, परमिशन लिया हुआ था। तो कुछ प्राइवेट बस भी हैं जो परमिशन लेके मोटी रकम लेकर लोगों को उनके गांव तक पहुंचा रहे हैं। इतना सामान लेके अपने साथ लोग, ये देखिए तमाम सामान रखा हुआ है। ये जो यहाँ के प्रवासी लोग हैं जो अपने गांव वापस आए हैं, इनका सामान है। और ये ये सामान, भारी सामान लेकर कुछ पैदल चले, कुछ ट्रेन में आए, कुछ ने बस किया, कुछ की पॉकेट ढीली हुई। वो मजदूर थे, उनका काम धंधा बंद था, लेकिन फिर भी इस लॉकडाउन ने अपने मिट्टी तक पहुंचाने के लिए उनको खाक में मिलाने का काम तो किया ही है।